जी तो आप थोड़ा सा अपना परिचय दीजिएगा और आप किस पार्टी, दल या मोर्चा से यहाँ पर आए हैं?
मैं दया सागर बौद्ध हूँ। हाँ। हमारा जो संगठन है बहुजन समाज संयुक्त मोर्चा, जो कि सामाजिक है, और चूँकि सामाजिक जो दायित्व है वो चौतरफा शैक्षणिक, राजनीतिक, आर्थिक इत्यादि सब बातों पर निर्भर करता है। तो आज की परिस्थितियों में जो उत्तर प्रदेश में चुनाव हो रहा है, उसमें विगत एक साल से ये प्रयास हो रहा है जो हमारे देश में जो फांसीवादी ताकतें हैं, जो संविधान विरोधी ताकतें हैं और जो बेरोजगार को बढ़ावा दे रही हैं, समाज का प्रताड़न कर रही हैं, उसको मिलकर के कैसे लड़ाई को लड़ा जाए, ये विगत हम लोग एक डेढ़ दो साल से लगे हुए हैं। और कोरोना का सहारा लेकर के सरकार इसका नाजायज़ फ़ायदा उठा करके लोगों को परेशान कर रही है। इस बात को लेकर के राजनीतिक संगठनों में आपस में तालमेल बनाने का प्रयास चल रहा है और ये कई दौर की ये बात हुई है कि सभी जो बहुजन समाज के राजनीतिक दल हैं वो मिलके चुनाव लड़ें और मिलके चुनाव लड़ने के बाद इस ताकतों से, इन ताकतों को सत्ता से बाहर करें। परंतु जो मेजर पार्टियां हैं वो इसमें कोई इंटरेस्ट उनका नहीं है, इसलिए छोटे-छोटे संगठनों को मिलकर के इस बात को सामने लाया गया है कि अगर कोई दूसरे हमारे जो मजबूत संगठन है वो काम नहीं कर रहे हैं तो छोटे संगठनों को भी चुप नहीं बैठना चाहिए, निराश नहीं होना चाहिए, हमें मिलके अपनी एक बड़ी शक्ति पैदा करना चाहिए। और लोकतंत्र एक ऐसा तरीका होता है कि ज़रूरी नहीं है कि बहुत से कभी-कभी आपको उदाहरण मिलेंगे कि प्रधानमंत्री जैसे लोग भी हार जाते हैं चुनाव, मुख्यमंत्री जैसे लोग भी हार जाते हैं। तो जनता का रुझान या लोकतंत्र का जो सिस्टम है वो बड़ा विचित्र है कि अगर जनमत इस चीज़ को समझ जाए कि क्या सही है क्या गलत है, हमारा हित कहाँ है, तो निश्चित रूप से वो सत्ता का परिवर्तन कर सकते हैं।
ठीक है। अच्छा, आज आप यहाँ पे बैठे हुए हैं, आज़ाद समाज पार्टी के ऑफिस में बैठे हुए हैं। चंद्रशेखर जी जो हैं उनकी लीडरशिप में मुझे लगता है आईडीए और बहुजन समाज संयुक्त मोर्चा सब लोग लड़ेंगे। पहला सवाल, चंद्रशेखर जी के बारे में क्या कहेंगे आप?
देखिए है कि चंद्रशेखर जी के बारे में पहले से भी हम लोग दो तीन साल से मिलते रहे हैं और उनको कई बार परामर्श भी दिया है कि हम लोग छोटे भाइयों से मिलकर के अपनी बड़ी शक्ति पैदा करें। लेकिन कभी-कभी ये होता है कि लोग कह रहे कि छोटी शक्ति इकट्ठा करने में टाइम लगेगा, तो वो उन्होंने फ़िलहाल ऐसा नहीं किया। लेकिन अब वो समझ गए हैं कि हमें छोटे भाइयों से मिलकर के अपनी शक्ति बनानी चाहिए। और आज ये छोटे-छोटे जो संगठन है,
क्या क्या इसका जो कारण है वो अखिलेश यादव जी के साथ गठबंधन ना हो जाना, ये भी एक कारण हो सकता है?
देखिए दो बातें हैं। एक होते हैं कि जो परिवार से जिनको सत्ता मिलती है वो परिवार तक के आसपास सोचते हैं और जो लोग सामाजिक स्तर पर या न्याय की लड़ाई लड़ना चाहते हैं, कोई मिशन के तौर पर लड़ना चाहते हैं, तो उनका सिस्टम थोड़ा अलग होता है, लेकिन थोड़ा कठिन होता है। तो इसलिए जो लोग सामाजिक परिवर्तन चाहते हैं तो वैसा ना चाह करके कभी-कभी वो शॉर्टकट मार देते हैं, तो उससे समाज का भला नहीं होता है और समाज को परेशानियां उठानी पड़ रही हैं। अगर ये काम हम लोग तीन महीना पहले कर लेते तो ये उठापटक ना होती और बड़े लोग भी, बड़े संगठन भी हाथ मिलाने के लिए सामने आते। हम उल्टा कर रहे हैं, बल्कि अगर हम शक्ति पैदा कर लेते तो बड़े संगठन हाथ मिलाने इधर आते। वो ऐसा नहीं हुआ है। फिलहाल जो हुआ है, अब कुछ जो तीस पैंतीस दल संगठन लोग मिलके काम करना चाहते हैं, ये अच्छी बात है।
ठीक है। 2022 के चुनावों में आप क्या देखते हैं? जब 10 मार्च को उत्तर प्रदेश के नतीजे आएंगे चुनावों के, आप क्या देखते हैं, क्या हो सकता है उत्तर प्रदेश में? आप कैसे देखते हैं, कोई एक पार्टी को बहुमत मिलेगा या नहीं मिलेगा? त्रिशंकु के क्या देखते हैं?
देखिए, कल भी इस संबंध में यहाँ चर्चा कार्यालय में हुई थी और जो chandrashekhar azad जी हैं उनके बीच में भी कई संगठनों की आपस में चर्चा हुई है।
हाँ। अच्छा।
और चर्चा में ये निष्कर्ष निकला है कि हम लोग मजबूती से चुनाव लड़ें और अगर कहीं ऐसी स्थिति लगती है कि भाजपा यहाँ से चुनाव जीत सकती है तो हम अपने बड़े दल को भी सपोर्ट कर दें।
अच्छा।
हम अपना बीस दो हज़ार या एक हज़ार वोट काट करके फांसीवादी ताकतों को सत्ता पे दोबारा लाने के लिए हर दशा में प्रयास करना है।
अच्छा।
तो ऐसा भी किया जा सकता है, लेकिन जो संगठन दल चुनाव लड़ेंगे वो अपने शक्ति से चुनाव लड़ें और एक दूसरे के जो संगठन हैं एक दूसरे का सपोर्ट करें।
अच्छा।
जैसे पैंतीस दल हैं तो आप मतलब दो दल के लोग एक सीट पे कहीं लड़ रहे हैं, दो सीटों पे आप लड़ रहे हैं एक दल का आदमी, तो पड़ोस में कोई दूसरा लड़ रहा है, या जिले में चार सीटें हैं तो अलग-अलग सीटों के हिसाब से लोग लड़ रहे हैं, लेकिन वो एक दूसरे को सपोर्ट करें। अगर बाय the way अगर हमारा दुश्मन कोई हारने वाला है, जीतने वाला है, तो उसको जीतने न दें, तो हम ऐसी शक्ति को सपोर्ट कर दें जो कि वो हार जाए और, और जिससे कि फांसीवादी ताकतें या सामंतवादी ताकतें सत्ता पे दोबारा काबिज ना होने पाए।